डिग्गी खोली, ऊपर देखो जो कनेक्टिंग टेल लाइट है वो हो चुकी है बंद। लो बीम का थ्रो, एक बार हाई बीम करना पहले से जो मुझे लग रहा है। Hello everyone, welcome back to another video. I hope सब कुछ बढ़िया चल रहा हो आप सबकी जिंदगी में। आज आपके सामने खड़ी है ऑल न्यू क्रेटा 2024 facelift. और जो सबसे मेजर डाउट आजकल भाई इस कार को लेके चल रहा है ना कि यार इसका हेडलाइट का थ्रो कैसा है, पहले से इंप्रूव हुआ है या नहीं हुआ है। जैसे आपको पता ही है पहले एसएक्स और एसएक्स ऑप्शनल में आपको एलईडी लाइट्स मिलती थी, इसमें भी वही है बट अब क्वाड कर दिया, यानी कि दो ऊपर दो नीचे। ये लो है ये हाई है। फॉग लाइट भाई इसमें अब आपको नहीं मिलती है, फॉग लाइट की अब जरूरत भी नहीं पड़ेगी, यही इसका काम करेगी। बट लेट्स सी, इस वीडियो में ना बिल्कुल ही हम इसका रियल लाइफ टेस्ट करने वाले हैं। टाइम देख लो कितना हो चुका है भाई, छह से ज्यादा हो चुका है, अंधेरा हो चुका है। तो एक तरह से ना आप इसे कह सकते हैं ये है ऑल न्यू क्रेटा का नाइट रिव्यू, जिसमें हम हेडलाइट का टेस्ट करने वाले हैं। बिल्कुल ही इसकी लाइटनिंग देखने वाले हैं आगे से और पीछे से और यहाँ तक कि भाई इंटीरियर से भी। ये देख लो भाई ऐसा कुछ है इंटीरियर इसका। बट एनीवे अब ना हम अंदर चलते हैं और एक बार ना कार को डालते हैं एसेसरी मोड पे। ये देखो भाई अभी ना कार नॉर्मल मोड पे है, मतलब कि कोई हमने हेडलाइट्स वगैरह ऑन नहीं कर रखी है। तो आपकी जो डीआरएल्स है ना वो केवल ये वाली जलेंगी, जो कनेक्टिंग डीआरएल्स है ये नहीं जलेंगी, ठीक है। आगे से तो ऐसी लुक आ जाएगी जब आपकी नॉर्मल कार चलेगी। और अभी तो भाई ने मेरे ख्याल से ब्रेक प्रेस कर रखी है, तो जो कनेक्टिंग टेल लाइट की लुक है ना वो आपकी कुछ ऐसे आने वाली है। इंडिकेटर्स भी मैं अभी आपको जला के दिखा दूंगा। हाई माउंट स्टॉप लैम्प आपको इधर मिल जाता है, रिवर्स लाइट आपको इधर मिलेगी। अब ना मैं इसकी हेडलाइट ऑन करता हूँ, भैया हेडलाइट ऑन करता हूँ इसकी। ये लो जी, इधर से हो चुकी है इसकी हेडलाइट ऑन। एंड आईफोन ना भाई अपना एक्सपोजर I mean ISO ना इंक्रीज अपने आप कर देता है, तो मैं थोड़ी सी ना ब्राइटनेस कम भी कर देता हूँ। ये देखो ऐसे कुछ आता है इसका लो बीम का थ्रो। एक बार हाई बीम करना, ये हो चुकी है भाई इसकी हाई बीम। और एक बार डिप्पर मारो अब, ये तो चलो इंडिकेटर चला दिया, सिक्वेंशियल इंडिकेटर है। एक बार डिप्पर मारना, तेज तेज मारो, तेज तेज। ये देखो भाई ये बज रहे हैं इसके डिप्पर, ठीक है। अभी थ्रो का आपको आइडिया इधर से तो लग ही रहा है, बट जब मैं अंदर जाऊंगा ना जब आपको मेनली थ्रो का आइडिया लग जाएगा। बट एनीवे जो मेन चीज़ है जो रात को ये लुक देगी ना कार, वो कुछ ऐसी देगी। बस ठीक है, हाई बीम पे कर दो, अब छोड़ दो हाई बीम पे करके। तो हाँ भाई अब ये देख लो आप इसकी कंप्लीट नाइट लुक। अब इसके हैजार्ड लाइट भी ऑन है, ठीक है जी, डीआरएल्स फुल आपकी जल रही है और हेडलाइट का थ्रो भी आप देख सकते हो, ये है हाई बीम पे। वैसे जो असली टेस्ट होते हैं ना अंदर बैठ के हम करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया। और सामने देख सकते हो थ्रो का ना आपको आइडिया लग ही जाएगा। जानबूझ के मैं कार इस साइड लाया हूँ ताकि दीवार पे ना आपको अच्छे से पता चल जाए। बट यस इसी के साथ साथ अब हम चलते हैं रियर में। और हाँ इंडिकेटर आपको इधर भी मिल जाते हैं ओआरवीएम्स पे। अब रियर लुक की बात करें, मेरी पर्सनल फेवरेट तो भाई रियर लुक की है। रियर लुक ना इसकी बहुत ही बढ़िया लगती है। जब ब्रेक प्रेस होती है वो भी मैंने आपको दिखाई दिया, लुक कैसी है कैसी नहीं, स्क्रीन पे आप देख ही सकते हैं। बाकी तो कनेक्टिंग टेल लाइट आपको मिल जाती है। एंड जो नंबर प्लेट की लाइट है ना, ये भी तो मेन चीज़ है ना भाई, ये आपको हेलोजन ही मिलेगी। बाकी नीचे ना आपको रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं, रिवर्स लाइट मैंने आपको बताया इधर मिलती है। तो इस बाहर से ना कार की जो लाइटनिंग सेटअप है वो ऐसा है। अब हम ना कार के अंदर चलते हैं, अंदर से मैं आपको दिखाता हूँ भाई जो कार का एम्बियंस है कितना ही बढ़िया लगता है यार। मतलब कि सीरियसली जो प्रीमियमनेस है ना वो क्रेटा में भाई दबा के इन्होंने करी है। और एक बार ना मैं मिरर ऊपर कर देता हूँ और इल्यूमिनेशन देख लो भाई केवल इधर है। मतलब जो कॉस्ट कटिंग करते हैं ना भाई कहीं ना कहीं वो तो आपको पता ही है, मेरी वरना में भी यही वाला हाल है। बाकी इलेक्ट्रिकल सीट्स एडजस्टमेंट आपको मिल जाती है। अब हम चलते हैं कार के अंदर। और हाँ डोर को हम कर देते हैं बंद। एंड यस, इसी के साथ साथ भाई आज मैं आ रहा हूँ बर्कले हुंडई। स्क्रीन पे ना नंबर आ रहा होगा, बहुत ही सपोर्टिव स्टाफ है भाई, कार अरेंज करिए स्पेसिफिकली। तो प्लीज अगर आपको कोई भी कार लेनी है पंचकूला ट्राई सिटी में, इधर से ही लेना भाई, अमेजिंग स्टाफ है। मतलब कि यूट्यूबर के साथ इतना बढ़िया है तो कस्टमर के साथ आप सोच ही लो कैसे होंगे। बाकी हाँ इंटीरियर की बात करें भाई, ऐसा कुछ है इसका इंटीरियर जो कि बहुत ही ज्यादा बढ़िया लग रहा है। बट सबसे मेन बात आ जाती है कैबिन लाइट, इतनी प्रीमियम कैबिन लाइट है ना भाई इसकी, जल क्यों नहीं रही। हाँ ये देखो एलईडी कैबिन लाइट इसमें आपको मिल जाती है, इधर भी इधर भी। और ये देखो भाई जो थ्रो आ रहा है कितना बढ़िया, मतलब कि ऐसे फैल नहीं रहा, छपरी बना नहीं है जैसे आफ्टर मार्केट में मिलता है आपको, बहुत ही रिच सी कैबिन लाइट आपको मिल जाती है, देख लो भाई। बट एनीवे इसे ना हम बंद करते हैं। अब इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें, ऐसा कुछ है भाई इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, क्या सही लग रहा है भाई। कार अभी बंद है एंड इधर से ना मैं इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ना चेंज भी कर सकता हूँ। अभी हम Infotainment Screen की बात करेंगे, सवा दस इंच की ना Infotainment Screen है। लेआउट में मैं गया और ये देखो जो मेरा फेवरेट है वो है क्लासिक ए, क्या लग रहा है, अमेजिंग भाई अमेजिंग। और जो है स्टीयरिंग पे कंट्रोल है ये भी जो इल्यूमिनेट हो रहे हैं बढ़िया, इधर से आप अपनी एमआईडी कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको डिटेल वीडियो देखनी है वो सारी भाई चैनल पे आपको मिल जाएगी, अभी मैं उन सब में नहीं जाऊंगा। मेनली भाई लाइटनिंग सेटअप पे ही ये वीडियो होने वाली है। बहुत ही मुश्किल से भाई कार अरेंज हुई है, तो प्लीज वीडियो को ना यहाँ से लाइक कर देना, चैनल को यहाँ से SUBSCRIBE कर देना, it will mean a lot to me. बाकी इधर भी आपको सारी इल्यूमिनेशन मिल जाती है, auto on off, front parking sensor अगर ऑफ करने हैं इधर से बीम एडजस्ट कर सकते हैं, ट्रैक्शन ऑफ का बटन, इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन। बट हाँ आपके मन में आ रहा होगा कि भाई कैमरा क्वालिटी भी दिखाओ रात को, ये लो 360 कैमरा की क्वालिटी कितनी बढ़िया, मतलब हैट्स ऑफ है यार, मैं कोई बढ़ा चढ़ा के नहीं बता रहा, बट सीरियसली भाई बहुत ज्यादा बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बातचीत है ही नहीं 360 कैमरा में भी। देख रहे हो मौज तो कर दिया भाई, वापस से इसे ना बंद कर देते हैं। और हाँ ओहो एक चीज तो मैं आपको दिखानी भूल गया, क्लासिक सी बताना भाई, ए आई मीन ये सी है, ये बी है, ये ए है, कौन सा आपको बढ़िया लग रहा है? मुझे तो यही लग रहा है, तो इस पर ही हम रहने देते हैं। बाकी तो होम पे चल जाते हैं। ऐसा कुछ है भाई इसके Infotainment Screen का यूआई, कोई वायरलेस कारप्ले एंड्रॉइड ऑटो आपको नहीं मिलेगा, बट जो स्क्रीन का रिस्पॉन्स है वो बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। एंड इस वीडियो में ना मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, अगेन मैं आपको बता रहा हूँ, केवल आपको मैं नाइट रिव्यू दे रहा हूँ कार का, ये नाइट को अगर आप कार चलाओगे आपको कैसा फील आएगा। बाकी इधर भी आपको एल्यूमिनेशन वगैरह मिल जाती है, इधर से आप अपना एसी वगैरह कंट्रोल कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बातचीत नहीं आएगी। इधर आपको सी टाइप सॉकेट मिल जाता है, बारह वोल्ट के सॉकेट में आपको एल्यूमिनेशन नहीं मिलेगी। इधर आपको यूएसबी सॉकेट मिल जाता है, इसे मैं कर देता हूँ ऑफ। इधर वेंटिलेटेड सीट्स मिल जाती हैं, इसे जलाओगे तो ऐसी लाइट जलेगी। इधर आपको इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक मिल जाती है, इधर आपको सेंटर आर्मरेस्ट मिल जाएगा, कोई लाइट नहीं है। और ये देखो पूरी कार में केवल इधर Ambient Light है और कहीं पे Ambient Light नहीं है। इधर आपको मिल जाता है ग्लव बॉक्स, कोई लाइट इधर भी नहीं है। अभी बूट लाइट में आपको दिखाता हूँ, बट हाँ मेजरली भाई कार में लाइटनिंग सेटअप की बात करें ऐसा ही है। अभी मैं रियर में जाके ना आपको ये भी जला के दिखा दूंगा, बट अब मेन बात आ जाती है कि थ्रो कैसा है। अब ये देखो भाई, इससे ना आपको आइडिया लग जाएगा, बल्कि ज्यादा ही आइडिया लेगा क्योंकि सामने दीवार है। ये है देखो लो बीम, ठीक है जी। आ, यार फोकस ये लो। अब मैं 0.5x में दिखा देता हूँ, ठीक है। इसमें थोड़ा exposure I mean ISO adjust नहीं होएगा।
ये है लो बीम, ये है हाई बीम। पहले से जो मुझे लग रहा है, ठीक है, अब मैं वन एक्स में भी आपको दिखा देता हूँ, पहले से थ्रो इंप्रूव हुआ है, ये तो देखो आपको मानना ही पड़ेगा। और हुंडई ने ना ये सुना है, मतलब कि जो headlight test है ना इसमें पास तो हुए हैं। बाकी देखो अब जब फॉग में आप चलाओगे, एलईडी है तो दिक्कतें आ सकती हैं, वो खाली इनकी गलती नहीं है, वो सबके साथ होता है। हेलोजन भाई नहीं आ रहा है, नीचे वाले वेरिएंट्स ले लो उसमें हेलोजन आ रहा है। फॉग लाइट की जरूरत जो हुंडई कह रही है आपको नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैंने आपको पूरी एडजस्टमेंट दिखाई इनकी, जो क्वाड एलईडी सेटअप है बहुत ही बढ़िया लग रहा है। एक बार ना ये देखो मैं बंद कर देता हूँ, ठीक है, बिल्कुल बंद हो चुका है। ये मैंने कर दिया ऑटो पे। वैसे पार्किंग में देख लो, पार्किंग में ऐसा है, ठीक है। अब ये देखो, ये है लो बीम, ये है हाई बीम और ये डिपर। भाई क्या बज रही हैं डिपर यार। आई होप सो आपको ना इससे क्लैरिटी पड़ रही हो, क्योंकि दीवार से ना मतलब कि एक आइडिया आपको पड़ जाता है। अब वो देखो मेरी वरना खड़ी है एट थ्री फोर फाइव, इसमें भी ना एलईडी सेटअप आता है बट थ्री, ठीक है, ट्राई जैसे इसके पहले क्रेटा के पहले में आता था वो भाई बहुत बेकार है, रद्दी है, उसमें फॉग लाइट है फिर भी रद्दी है, बिल्कुल रद्दी है। बट इसका जो है मैं सीरियसली बता रहा हूँ भाई बहुत ही इंप्रूव हो चुका है। आई मीन लाजवाब यार। इधर से ना बीम भी एडजस्ट कर सकते हैं, ये एक ऐसी चीज है जो बंदे यूज ही नहीं करते। मतलब ये देखो, ठीक है, अब मैं एडजस्ट करता हूँ आपको पता चलेगा फर्क। I know कैमरे में ऐसे पता नहीं चल रहा होगा तो ठीक है ये छोड़ते हैं, बट अगर आपको रियल लाइफ में इंप्रूवमेंट्स चाहिए हेडलाइट में तो आप इसे यूज कर सकते हैं। बाकी अब हम चलते हैं रियर में। रियर में भी ना आपको कैबिन लाइट मिल जाती है इधर की साइड, ये देखो मैं वही बता रहा हूँ, बढ़िया रोशनी, नाइस एलईडी सेटअप मिल जाता है। इधर आपको दो सी टाइप सॉकेट मिल जाएंगे जिनमें इल्यूमिनेशन है। बाकी पीछे डैशबोर्ड का कुछ ऐसा लुक आएगा भाई, रात की रानी तो है ये कार भाई, क्या लग रही है। बाकी हाँ बूट लाइट भी मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें आपको मिल जाती है जो कि है हेलोजन। हेलोजन इसमें आपको बूट लाइट मिल जाती है, ठीक है। अब जैसे ना मैंने डिग्गी खोली, ऊपर देखो जो कनेक्टिंग टेल लाइट है वो हो चुकी है बंद, ये भी शायद से अभी तक आपने नोट नहीं करा होगा। आई होप एक नई चीज आपको पता चल गई हो। ये देखो जल चुकी है, क्या बात है भाई, वाओ नाइस। बट ठीक है यार, जो मेन चीज थी जो इसका headlight test है उसमें तो ये पास हो चुकी है। लो बीम हाई बीम मैंने आपको समझा दिया है। फॉग लाइट की जरूरत अब आपको नहीं पड़ेगी। हुंडई भी ये क्लेम कर रही है कि भाई अब ऑल न्यू क्रेटा में आपको फॉग लाइट की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अब इसमें आपको क्वाड एलईडी मिल जाती है। एक बार डिप्पर मारना भाई, इससे भी आपको आइडिया लग रहा होगा कि पहले से तो बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट कर दिया लाइट्स में, डिप्पर बहुत तगड़े बज रहे हैं।
एंड इसका मेन रीज़न यही है कि हाई बीम ड्यूल हो चुकी है। पहले ना एक लाइट होती थी, क्योंकि ट्राई होती थी दो तो आपकी लो बीम एक हाई बीम के लिए, बट अब भाई दो मिल जाती हैं आपको हाई बीम में भी, दो मिल जाती हैं लो बीम में भी। और एक और चीज़ जो मैं ऐड करना चाहता हूँ, एक बार ना कार का स्प्रेड देखो कितना सही जा रहा है, मतलब जैसे प्रोजेक्टर लाइट्स का होता है ना आफ्टर मार्केट का, वैसा।
सो आई होप आपको ये एक्सक्लूसिव वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को ना याद से लाइक कर देना, चैनल को याद से SUBSCRIBE कर देना। मैं आप सबको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care. बाकी थ्रो तो भाई ये देख लो, बाकी और पीछे चल जाता हूँ मैं, अगेन देख लो कार की लुक। रात को भाई लग रही है कि हाँ फ्यूचरिस्टिक है, जैसे वरना जचती नहीं ना कनेक्टिंग डीआरएल्स में, ये तो बहुत ज्यादा जच रही है।